बच्चों तो कैसे हो आप लोग? यहाँ पर फाइनली कक्षा दसवीं वालों के लिए विज्ञान के वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लेके आ चुके हैं chapter 9 यहाँ पर फिनिश करने वाले, ठीक है। इसके बाद एक चैप्टर और पढ़ेंगे, chapter 12, क्योंकि अपन अर्धवार्षिक के हिसाब से यहाँ पर तैयारी पूरी अच्छे से करने वाले हैं बच्चों। चैप्टर का नाम है आनुवंशिकता और 2023 बोर्ड के लिए भी बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। कुल अंक 4 नंबर का आएगा, 2 नंबर का एक प्रश्न पूछा जाएगा और 2 ऑब्जेक्टिव आपके यहाँ पर बनने वाले हैं, ठीक है। तो 2 नंबर के जो क्वेश्चन बताने वाला हूँ, इससे बाहर एक भी क्वेश्चन आपका नहीं जाने वाला है। तो पहला क्वेश्चन है, आनुवंशिकता क्या है? तो आनुवंशिकता जीवधारियों में पीढ़ी दर पीढ़ी विभिन्न लक्षणों के संचरण को आनुवंशिकता हम कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेंडल के प्रभाविता नियम को समझाना है। तो इस नियम के अनुसार जब विपरीत लक्षणों के जोड़े को ध्यान में रखकर क्रॉस कराया जाए तो पहली पीढ़ी के केवल प्रभावी लक्षण ही दिखाई देंगे, ठीक है। ये आपका प्रभाविता का नियम है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका मेंडल के पृथक्करण का नियम। ये नियम वाले क्वेश्चन ही आपके बनने वाले हैं। इस नियम के अनुसार जब युग्मकों के निर्माण के समय दो एलील जोड़े पृथक पृथक हो जाते हैं और एक युग्मक में से एक ही जोड़ा होता है, जीन की इस प्रवृत्ति को पृथक्करण का नियम कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आता है आपका मेंडल के स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम समझाइए, ठीक है। नियम में से ही क्वेश्चन बनने वाला है। इस नियम के अनुसार जीवों के लक्षण एक दूसरे से प्रभावित किए बिना स्वतंत्र रूप से युग्मकों या संतान में जाते हैं। इस प्रवृत्ति को स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम हम कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका क्वेश्चन नंबर 5, गुणसूत्र के आपके कार्य बताने हैं। 2 कार्य आपको लिखना है क्योंकि 2 नंबर में आपका क्वेश्चन बनने वाला है। तो आनुवंशिक में महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वहन करना, ठीक है, शरीर की संरचना एवं क्रियाशीलता में महत्वपूर्ण भाग लेना, ये दोनों गुणसूत्र के कार्य हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रभावी लक्षण किसे कहते हैं या किन्हें कहते हैं? जब विपरीत लक्षणों के जोड़े में क्रॉस कराया जाता है तो पहली पीढ़ी में जो लक्षण प्रदर्शित होते हैं वे प्रभावी लक्षण होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है अप्रभावी, इसका अपोजिट है ये। जब विपरीत लक्षणों के जोड़ों में क्रॉस कराया जाता है तो पहली पीढ़ी में जो लक्षण छिपा रहता है वह अप्रभावी लक्षण कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा, मेंडल ने अपने प्रयोग के लिए मटर के पौधे का ही चुनाव क्यों किया? तो क्यों किया? देखो, इसे आसानी से बगीचे में उगाया जा सकता है, पौधे शाकीय एवं एक वर्षीय होते हैं, ये दोनों पॉइंट लिख देने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका, मानव के बच्चे का लिंग निर्धारण कैसे होता है? तो देखो, पुरुष में दोनों लिंग गुणसूत्रों में से एक गुणसूत्र एक्स होता है और दूसरा वाई होता है, और स्त्रियों में क्या होता है बच्चों, दोनों लिंग गुणसूत्र समान होते हैं, यानी कि एक्स एक्स होते हैं। टोटल हमने यहाँ पर 9 क्वेश्चन पढ़ लिए बच्चों। इन्हीं 9 क्वेश्चन में से आपका क्वेश्चन बनने वाला है और दूसरे क्वेश्चन आपको याद करने की कोई ज़रूरत नहीं, ठीक है। तो अभी हम एक चैप्टर और लेके आएंगे, chapter 12 और बचा है और अर्धवार्षिक का सारा सिलेबस हम कंप्लीट कर देंगे बच्चों, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही। थैंक यू बच्चों।